जय हिंद साथियों, दोस्तों मैं प्रभु यादव स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Prabhu UPP में। दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस constable की भर्ती की तैयारी कर रहे सभी विद्यार्थियों से मेरा अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, क्योंकि आप लोग के जो प्रश्न आते रह रहे हैं कि सर विज्ञापन कब तक जारी होगा, एग्जाम कब तक होगा, एग्जाम होने की संभावना कब तक है। तो दोस्तों एग्जाम की तो हम पहले बाद में बात करेंगे, सबसे पहले तो सवाल यह उठता है कि विज्ञापन कब जारी होगा, क्योंकि विज्ञापन को आप देख रहे होंगे कि अक्टूबर में आने की संभावना जताई जा रही थी, उसके बाद अब जो सुनने में आ रहा है कि दिसंबर माह में निकलेगा विज्ञापन। तो इसमें केवल संभावना ही जताया जा रहा है, लेकिन अभी तक पूरी तरीके से पुख्ता जानकारी नहीं मिल पाई है कि दिसंबर माह में आपकी विज्ञापन जो है वो जारी किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों मुख्य रूप से दो ही प्रश्न आपको बोर्ड पे दिख रहे हैं, दिसंबर में विज्ञापन जारी होने की कितनी उम्मीदें हैं, और साथ ही साथ जो दूसरा प्रश्न है कि एग्जाम कब तक होगा। चूंकि आप ही के द्वारा ये सब प्रश्न जो है पूछे जाते रहे हैं और चूंकि आपके लिए यूट्यूब पे काम किया जा रहा है तो आपके प्रश्नों का जवाब देना भी जरूरी है। देखिए अभी तक पुलिस constable भर्ती से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं प्राप्त हुआ है। अगर कोई चैनल वाला आपसे अगर कोई बिल्कुल गारंटी के साथ बता रहा है कि भाई दिसंबर में या फिर इस डेट को विज्ञापन आ रहा है, तो बिल्कुल वो आप ये समझ लो कि वो क्या बोलते हैं, अंधेरे में तीर चलाना वाला, यही वाला काम कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों दिसंबर माह में विज्ञापन जारी होने की कितनी उम्मीदें हैं? तो देखिए उम्मीदें तो हैं, मैं ये नहीं कहूं, कहूंगा कि दिसंबर में विज्ञापन नहीं निकाला जा सकता है, लेकिन अगर आप मुझसे उम्मीद की बात करेंगे तो मैं केवल और केवल साठ परसेंट कहूंगा कि जो है विज्ञापन जारी होने की उम्मीद है, केवल साठ परसेंट, ठीक है। और बाकी के चालीस परसेंट फिर कहेंगे कि आ, सर कब तक जारी होगा, तो मैं कहूंगा जनवरी में। दोस्तों देखिए दिसंबर में अगर ये विज्ञापन जारी करते हैं तो जो एज काउंट है, ठीक है, जो एज काउंटिंग होगी वो जुलाई माह से ही होगी। लेकिन अगर ये एक महीना लेट करते हैं, यानी कि दिसंबर की बजाय अगर ये जनवरी में अगर विज्ञापन निकालते हैं तो जुलाई दो हज़ार चौबीस से एज काउंटिंग होगी। तो इससे उन बच्चों को फायदा होगा जो अंडर एज थे, यानी कि ऐसे बच्चे जो सत्रह वर्ष कुछ महीने हो रहे थे उनको चांस मिल जाएगा, जो कि गवर्नमेंट चाहेगी कि ऐसे बच्चों को चांस देना जो कि कम उम्र के बच्चे हैं, जो बिल्कुल अट्ठारह वर्ष पार किए हों और वो एलिजिबल हैं, ऐसे बच्चों को गवर्नमेंट चाहेगी चांस देना, क्योंकि जो है कि कम उम्र में ही बच्चे जो है भर्ती हो जाए। अब सवाल ये उठता है कि जो उसके पहले के जो बच्चे होंगे फिर तो वो ओवर एज हो जाएंगे, क्योंकि एक साल तो उनका और बेकार हो जाएगा। तो देखिए तो हो सकता है कि सरकार ये सोच रही हो कि Age relaxation देना ही है, Age relaxation दो से तीन वर्ष जो भी है वो दिया ही जाएगा, तो क्यों ना एक महीने लेट करने के बाद, ठीक है, एक महीने लेट करके जो एज काउंटिंग है वो जुलाई दो हज़ार चौबीस से हो जाएगा। फिर जब जनवरी में फॉर्म निकला तो एज काउंटिंग आपका जुलाई दो हज़ार चौबीस से होगा, ना कि जुलाई दो हज़ार तेईस से। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी तक अगर हम बात करें कि दिसंबर माह में विज्ञापन जारी होने की संभावना, तो इसके बारे में किसी प्रकार का कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आया ना भारतीय बोर्ड की तरफ से किसी प्रकार का कोई बयान सामने आया है। ठीक है, श्रीमती रेणुका मिश्र जी ने भी अभी इस संबंध में किसी प्रकार का कोई जानकारी नहीं दिया है। और मुझे एक बात नहीं समझ में आता कि ट्विटर हैंडल बनाया गया था भर्ती बोर्ड की तरफ से और यह कहा गया था कि जितनी भी जानकारियां होंगी आपको ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी इस ट्विटर हैंडल के माध्यम से, जो भर्ती बोर्ड का जो ट्विटर हैंडल था। लेकिन अभी मैं मैं बराबर उस पर जो है कि विजिट करता हूं, लेकिन अभी पिछले कई महीनों से उस पर किसी प्रकार का कोई जानकारी नहीं दिया गया भर्ती के संबंध में। तो मैं कह रहा हूं ऐसा ट्विटर हैंडल बनाने का मतलब ही क्या है जब आपको भर्ती के संबंध में कोई जानकारी नहीं देना। आप कैलेंडर, पहले तो आपने टेंडर निकाला, टेंडर हर एक चीज का निकाल दिया आपने, एग्जाम का निकाल दिया, फिजिकल का निकाल दिया, ओटीआर का निकाल दिया, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि भाई कैलेंडर कब जारी होगा। एक बार कम से कम कैलेंडर निकल जाए ना तो भी बच्चों को बहुत हद तक जो है कि एक सांत्वना और संतुष्टि मिलेगी कि हाँ चलो इस डेट को विज्ञापन जारी होगा, उनका एक टारगेट जो है कि फिक्स हो जाएगा कि हाँ चलो इतना समय मेरे पास होगा। देखिए फॉर्म आपने भर दिया तो मिनिमम आपके पास दो महीने का समय तो रहेगा ही रहेगा, दो से तीन महीने आपको बड़े आराम से मिलेंगे एग्जाम के लिए। अब सवाल ये उठता है कि अगर दिसंबर और जनवरी में, अगर मान लीजिए दिसंबर जनवरी में विज्ञापन आता है तो क्या एग्जाम आपका जो है कब कराया जाएगा? क्योंकि जनवरी में तो कहा जा रहा था, जनवरी तक उम्मीद जताई जा रही थी कि दिसंबर जनवरी में तो एग्जाम कराने की बात करी जा रही थी, लेकिन अब यह समय आ गया है कि हमको दिसंबर जनवरी में विज्ञापन निकालने की बात करनी पड़ रही है, क्योंकि नवंबर आपका चल रहा है, नवंबर में तो कोई उम्मीद नहीं दिख रहा मुझे। अब उसके बाद दिसंबर में मान लीजिए अगर विज्ञापन आता भी है तो ऐसा नहीं है कि अगले ही महीने आपका एग्जाम करा दिया जाएगा। जनवरी में एग्जाम नहीं कराया जा सकता क्योंकि अभी रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम बाकी है और रेडियो ऑपरेटर का जब तक एग्जाम नहीं होगा तब तक आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम नहीं होगा। सबसे पहले रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम होगा, उसके बाद ही कांस्टेबल का पेपर होगा। तो इस पे डिपेंड करता है कि रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम कब है। अगर जनवरी माह में रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम है, अगर रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम जनवरी माह में कराया जाता है तो फरवरी माह में यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम संभव है कि हो सकता है। अन्यथा अगर फरवरी माह में अगर रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम नहीं हो रहा है तो ये समझ लीजिए कि फिर तो आपका जो यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो एग्जाम है ये फिर लटक सकता है, यानी कि इसका डेट और आगे बढ़ सकता है। तो दोस्तों ये थी संभावनाएं। देखिए संभावना पर ही मैं बात करूंगा, मैं किसी भी चीज को बिल्कुल सौ प्रतिशत सच नहीं बताऊंगा आपको कि बिल्कुल हाँ आप इसी को सच आ, सच मानिए। संभावनाओं पर ही बात करेंगे, लेकिन हाँ इतना जरूर कहूंगा कि बच्चों तैयारी करते रहिए, क्योंकि ये मौका अगर हाथ से निकला तो फिर देख रहे हो आप कितने सालों बाद वैकेंसी निकलती है ना, चार से पांच सालों बाद वैकेंसी निकलती है। तो अगर ये मौका अगर हाथ से चला गया तो फिर आप पछताओगे, और फिर उसके बाद अगर आप सोच रहे हो कि दोबारा मैं ट्राई कर लूंगा यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए, पॉसिबल नहीं है, आप ओवर एज हो जाओगे और शायद हो सकता है कि आपके छोटे भाई बहन फिर देखें, आप तो बिल्कुल एलिजिबल नहीं रहोगे, ठीक है। तो कोशिश करिए कि इसी वैकेंसी में जो सिलेक्शन हर हाल में ले लें और अपने सपने को साकार कर लें। तो दोस्तों इसके लिए आपको तैयारी करना पड़ेगा, सिलेबस कवर करते रहें, ठीक है, और अच्छे से जो है प्रैक्टिस करते रहिए। Mock Test वीक में केवल एक बार देना मैंने बताया, लेकिन उसका एनालिसिस बहुत अच्छे से करिए। ये कुछ बेसिक चीजें हैं तैयारी के संबंध में, आप लोग को मैं हमेशा बोलता रहता हूँ, हमेशा आप लोग को याद दिलाता हूँ, और आप लोग जो है उम्मीद करूंगा कि मेरे बताए हुए जो स्ट्रेटेजी है उस पर चलेंगे। अगर दोस्तों सिलेक्शन लेना है तो मैं जो स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ आप केवल वो फॉलो करें, आपको सिलेक्शन हर हाल में मिल जाएगा। और कुछ बच्चों से मैं कहूंगा कि आपका जो है इसी नवंबर माह में, इसी नवंबर माह में जो है कि आपका एसएससी जीडी का फॉर्म निकल रहा है, ठीक है, एसएससी जीडी का फॉर्म निकल रहा है। तो जो एलिजिबल हैं, ऐसे बच्चे जो एलिजिबल हैं, महिलाएं जिनकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है और ऐसे लड़के जिनका हाइट 170 सेंटीमीटर, 170 सेंटीमीटर है, वो एलिजिबल रहेंगे। तो आप लोग जो है तैयारी करते रहिए एसएससी जीडी का, ठीक है, क्योंकि यूपी पुलिस कांस्टेबल तो अभी कोई फिक्स नहीं है कब तक आएगा, और काफी हद तक जो सिलेबस है वो उसमें सिमिलरिटी पाया जाता है, तो इसलिए आप लोग एसएससी जीडी की तैयारी करते हुए बहुत अच्छी वैकेंसी आ रही है, है ना, और अच्छी संख्या में रिकॉर्ड वैकेंसी को जो है इस बार विज्ञापन निकाला जा रहा है। तो दोस्तों एसएससी जीडी आपके सामने है, तो सबसे पहले आप एसएससी जीडी पर टारगेट बनाइए, उसके बाद यूपी पुलिस कांस्टेबल जब निकलेगा तो आप लोग उसकी तैयारी प्रारंभ कर दीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। दो-, दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।